मैं सुनिया सेंग और आज हम बनाने जा रहे हैं खांडवी बहुत ईजी है और बहुत लाइट रहती है इसमें कुछ ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है बड़ी जंदी से बनने वाला स्नायक है तो चलिए हम देखते वाले इसकी क्या इंग्रिडियन्स है इसकी इंदर हम वन फोर्थ कप बेसन ले- अगर वन फोर्थ कप बेसन है तो उसका तीन गुर्ण हम चार्च लेंगे विहहागा il थी ट्री झार्च 3 जयागए वन फोर्थ बेसन पेसन के साथ-दू के साथ décidé चार्च और हम उसके लाइमन डालें या इसकी जग हर रावसत्का के लिए एक लैमन चला जाएगा और साथ मिस में जाएगा ऑईल वन टेबल स्पून और इसके अंदर जाएगा नमक वन टीस्पून और चीनी जाएगी हाफ टीस्पून अगर आप मीठा या खटा कुछ बढ़ाना चाहें तो आप बढ़ा सकते हैं हम इस थोड़ी सी के लिए में कोकोनट पाउडर या फ्रेश कोकोनट ले सकते में दो टेबल स्पून लिया है और थोड़ा सा हरधनिया यह हम दोनों चीज़े फिलिंग के लिए यूज करेंगे तो पहले हम इन पांच से चीन ग्रीडेंस को मिला के पहले हम खाइगी के बैटर द्यार कर लेत के मदार जीमोर्य आपीस के लिए नियुदख ड्यग बीचप कर्ला शक्राइख कर लिया अब इसके अंदर डाल देते खुआ वाइल वन टेबल सून अ नमक शल्गिस के बाइगा तस के लिए चीनी हाफ तीस्कून हमने इसी मेजर करके लख़े हुए हैर इसको नमक से नश साथ में डाल देंगे इसको कंटिनुस्टर करना है इसलिए पहले सारे इंवीडियोंस डाल दीजिए लामन भी डाल देते हैं कटाई अपनी टेस्ट के पॉड़ी अब इसको कंटिनुस्टर करके में चलाता है क्योंकि यह चिप के गा थोड़ा सा बेशन है जल्दी से चिपकता है इसको हम कंटिनुस्टर करेंगे हलका सा किनारा छोड़ने तक यह रैडी हो जाएगा काड़ा होने लग गया यह बहुत ज्यादा फ्लेम पे नहीं किया हो मैंने दीखिए अगर ज्यादा फ्लेम करेंगे तो बहुत जल्दी लाम्स पढ़ने की चांस रहते हैं इसकी बहुत कम क्वांटिटी में बान फोर्ट कब है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी ने तो जल्दी से रैडी हो जाएगा यह जाएगा इसको बिचाएंगे तब यह अच्छे से सिकाई अच्छे से होगी तो ही यह अलग से आपकी निकल की आएगी नहीं तो यह चिपकी रहेगी है हलका हलका किनारा छोड़ना शुरू हो गया है यह देखिए तो बस यह होने ही वाली है किनारा छोड़ गया है और उमस्ट छोड़ के होगे यह देखिए इसका किनारा कितने अच्छे से छूट गया है तो मैं इसको बंद करते हूं और इसको स्प्रैट करने के तयारी करते हैं इसको मैं शिफ्ट कर देती हूं आप जहां अगर चाहे तो पॉल्थील पर और चाहे तो प्लेट पर्म को अच्छे से क्लीन कर लीजिए और उस पे आप इसको स्प्रैट कर सकते हैं और कॉर्णर अच्छे से राउंड वाली कटोरी ले लीजिए और उस इसको स्प्रैट करिए यह रिवर्स में जाना थोड़ा सा दिक्कत है तो थोड़ा सा अराम से करना पड़ेगा हले कि हाथ इसको स्प्रैट करना है थोड़ से पकली ले और जल्दी जल्दी करना है ने तो यह जमता जाता है जल्दी से सिकाई पापर होगी तो यह नाम से निकल कि आ जाएगा जिए जमना भी शुरू हो चुका है अब हम इसके अंदर फिलिंग के लिए मैंने कोकोनेट पाउडर और इसमें धन्या एड़ कर दिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ अगर आप हरी चटनी अप्लाई करना चाहें तो पहले हरी चटनी भी अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके बस पोदी नहीं या धनिया की चटनी है तो इससे और चपली बना जाएगा जी दिखिया हमने इस पे फटाब्स प्रैट कर दिया है अब यह बिलकुल पास किनिट मे पूरी सेट हो जाती है तो आप इसको अब थोड़े से स्ट्रिप्स में कटिंग कर देती हूँ हम हलका सा किनारा छूटते ही इसको आप फटा फट स्प्रैट कीजिएगा अगर किनारा छूट गया उसकी बात सिका ही करेंगे तो उसी में सेट होकी रह जाएगा आप स्प्र अपना बना है और अच्छे से सको रैप करेंगे रोल थोड़ा छोटा बनाना है बड़ा-बड़ा रोल नहीं करना है कान पेटरोल दीकिए अराम से चूट रहे है और एकदम शाहिनिंग वाला बना है यह डीखे बारा इकदम अच्छी सी लेयर भी बन गये इसको मैं सेपर बिल्कुल 5 मिर्ट भी नहीं लगते हैं इसको रडी होने में चलिए अब ही हमने इसको रोल्स तो हमने काटवी के बना ली हैं लेकिन थोड़ा से ओपर से गार्निशिंग के लिए थोड़ा चौक दूगी इसमें एक टीस्पून राई और दो तोड़ा की मिर्चे और थोड़ पानी है राई और सबस्लानमेट और इसके अंदर में तोड़ा सा दावती पानी बड़ को हम चौक श्रूपर्टेट पटपट तढ़ावें के लिए और मों पर स्मूमेट कर जाते हैं यह सब्सक्राइब है और ची हमारी खाणड़ी इल्कुल रेड़ी है आप इसमें तीका और नमा खटा जो भी आपको जैसा के इसमें हूं कम जादा कर सकते हैं वहत इसी रेसिपी है पांसे दस कृट में ही रेड़ी हो जाती है तो कैसा लगा फिट्बैक हुं कीजिए और शेर कीजिए थाइंग्यों सब्सक्राइब